हेलो, इस वीडियो में हम fixed function के बारे में जानेंगे। तो fixed function का यूज़ हम किसी नंबर को टेक्स्ट फॉर्मेट में बदलने के लिए किया जाता है, फिर इस पर कोई अन्य नंबर फॉर्मेट लागू नहीं होता है। जब कोई संख्या तीन अंकों से अधिक होती है तो fixed function उन नंबर्स को कोमा में बांट देता है। तो ये हमारे पास यहाँ पे नंबर दिए गए हैं। अब हम यहाँ पे fixed function का यूज़ करेंगे और इन नंबर्स को यहाँ पे टेक्स्ट में कन्वर्ट करेंगे। तो ये यहाँ पे हम फिक्स्ड, ये जैसे ट्वेंटी है, ट्वेंटी नंबर को यहाँ पे fixed function में इसको चेंज करेंगे। तो यहाँ पे हम fixed formula यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे फिक्स्ड, यहाँ पे फिक्स्ड आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, ये फिक्स्ड यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद आगे दिए गए हैं नंबर, तो नंबर किसको हमने फिक्स करना है, ये ट्वेंटी, इसको फिक्स करना है। करने के बाद आगे डेसिमल दिए गए हैं, अगर हम यहाँ पे डेसिमल नहीं लगाएंगे तब भी ये यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे ये फिक्स होके आ जाएगा। तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे टू डेसिमल प्लेस आ जाते हैं। तो ये देखो ब्रैकेट को बंद किया, बंद करने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे ट्वेंटी के साथ टू डेसिमल प्लेस यहाँ पे लग के आ जाएंगे। ये देखो टू डेसिमल प्लेस ये लग के आ गए। तो ये जो नंबर था ये टेक्स्ट फॉर्मेट में यहाँ पे बदल गया। इसके बाद अगला नंबर है ट्वेंटी, इसको हम यहाँ पे वन डेसिमल प्लेस लिखेंगे और टेक्स्ट में इसको कन्वर्ट करेंगे। तो यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे फिक्स्ड ये लिखा, यहाँ पे फिक्स्ड आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे ट्वेंटी यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये ए फोर सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा, ये ए फोर सेल नेम यहाँ पे आ गया। इसके बाद वन डेसिमल प्लेस चाहिए तो हम कोमा लगाएंगे। ये देखो कोमा लगा हुआ है, तो इसके बाद कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद वन लिखेंगे, ये वन लिखा, वन लिखने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे वन डेसिमल प्लेस यहाँ पे फिक्स होके आ गया। इसके बाद यहाँ पे नंबर आगे ट्वेंटी दिया गया है, ट्वेंटी में हमें कोई भी डेसिमल प्लेस यहाँ पे नहीं चाहिए, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे इसको टेक्स्ट में जब कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे फार्मूला लिखेंगे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे फिक्स्ड ये लिखा, ये फिक्स्ड यहाँ पे आ जाएगा नीचे, यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे इस सेल के ऊपर क्लिक करेंगे, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए फाइव। इसके बाद कोमा लगा के हम यहाँ पे जीरो लिखेंगे कि हमें कोई भी डेसिमल प्लेस नहीं चाहिए। यहाँ पे जीरो लिखा, ज़ीरो लिखने के बाद इस ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, ये जो नंबर था ये टेक्स्ट में यहाँ पे कन्वर्ट हो गया है और यहाँ पे कोई भी डेसिमल प्लेस नहीं आया है। तो ये आगे देखो यहाँ पे वन थाउजेंड दिए गए हैं। तो वन थाउजेंड में जब ये नंबर जो है ये टेक्स्ट में कन्वर्ट होगा तो इसको ये कॉमास में बांट देगा। तो इसको हम यहाँ पे करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, इक्वल टू ये लिखा, इसके बाद यहाँ पे फिक्स्ड, ये फिक्स्ड आ जाएगा नीचे। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद इस सेल पे क्लिक करेंगे वन थाउजेंड, यहाँ पे क्लिक किया, ए सिक्स यहाँ पे आ गया। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे। बंद करने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो इसको ये कॉमाज में बांट देगा। ये देखो एंटर प्रेस किया तो ये वन थाउजेंड जो है इसको ये कॉमाज में बांट देगा। ये देखो कॉमाज में ये बंट गया है। अगर ये वन थाउजेंड है, इसमें ये जो डेसिमल प्लेस लगे हुए हैं इसको हटाना है तो हम इसी के ऊपर क्लिक करेंगे। ये क्लिक किया और यहाँ पे कॉमा के बाद यहाँ पे जीरो लिखेंगे। जीरो लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ से डेसिमल प्लेस जो है ये यहाँ से चले जाएंगे। इसके बाद यहाँ पे फाइव थाउजेंड दिए गए हैं, इसको भी कॉमाज में बांटेंगे और थ्री डेसिमल प्लेस यहाँ पे चाहिए तो इसको यहाँ पे हम टेक्स्ट में फिक्स करेंगे। तो इसको यहाँ पे फार्मूला लिखेंगे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे फिक्स्ड, ये नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, इसके बाद फाइव थाउजेंड इस सेल पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम आ जाएगा। इसके बाद ये आने के बाद हमें यहाँ पे थ्री डेसिमल प्लेस चाहिए साथ में कोमा, तो इसके बाद कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे थ्री लिखेंगे। थ्री लिखने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे और इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो फाइव थाउजेंड यहाँ पे कोमा भी लगा हुआ और थ्री डेसिमल प्लेस यहाँ पे आ गया है। अब अगले को भी देखेंगे, इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे लिखेंगे फिक्स्ड, ये फिक्स्ड लिखा, यहाँ पे फिक्स्ड आ गया, यहाँ पे डबल क्लिक किया। इसके बाद इस सेल पे क्लिक करेंगे, ये सेल नेम आ जाएगा। इसके बाद इसको बंद करेंगे, ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो ये जो है ये कॉमाज में यहाँ पे बंट के आ गया। तो अगर हम यहाँ पे कोई भी नंबर फॉर्मेट अगर यूज़ करना चाहते हैं तो ये नंबर फॉर्मेट यहाँ पे यूज़ नहीं होगा, क्योंकि ये जो वैल्यू है ये टेक्स्ट में कन्वर्ट हो चुकी है। इसको अब हम करके देखते हैं। ये देखो इसको सेलेक्ट किया, सारे को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे जैसे ये डेसिमल प्लेस यहाँ पे दिए गए हैं इनको हमने यहाँ से हटाना है। तो ये देखो ना तो ये डेसिमल प्लेस कम होंगे ना ही डेसिमल प्लेस यहाँ पे ज़्यादा होंगे। और अगर हम यहाँ पे कोमा को हटाना चाहते हैं तो ये देखो कोमा पे क्लिक किया तो यहाँ से कोमा भी यहाँ पे नहीं हटेगा, क्योंकि ये हमने इसको टेक्स्ट में कन्वर्ट कर दिया है तो कोई भी नंबर फॉर्मेट यहाँ पे अप्लाई नहीं होगा। तो इस वीडियो में हमने fixed function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।